All right ladies and gentleman, so this video is only for gents, okay. तो जेंट्स के लिए ये वीडियो। तो भैया ऐसा है, तो अगर अफेयर पकड़ा जाता है और हस्बैंड जो है वो आपको धमकियां दे रहा है तो आपको उस कंडीशन में क्या करना चाहिए? तो देखो सीधी बात यह है, आपको पहले ये देखना है कि जो धमकी है वो मिल कैसे रही है, ठीक है। मतलब फ़ोन पे दे रहा है या फिर आमने सामने दे रहा है। अगर आमने सामने दे रहा है तो आप उसकी कोई वीडियो वगैरह बना के या जो भी है, मतलब जाओ, मतलब पुलिस स्टेशन में जाओ, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में, ठीक है। अगर फ़ोन पे धमकी दे रहा है तो आप उसकी ऑनलाइन साइबर सेल में कंप्लेंट डाल दो, ठीक है। अब आप कहोगे कि अगर मान लो हम कंप्लेन करते हैं तो वो भी बोलेगा इसका अफेयर है। तो पहले आपको बता दूं, 27 सितंबर 2018 के बाद Joseph versus Union of India वाले केस में साफ बोल रखा है कि अफेयर करना अलाउड है, ठीक है। इसका जो Landmark judgement है मैंने आपको बता दी, Joseph Singh versus Union of India. हम्म, तो इन्होंने साफ बोल दिया है कि वाइफ की प्राइवेसी है, हस्बैंड की प्राइवेसी है, वो कहीं भी जाके कुछ भी करे, ठीक है। बस ओनली जो रेमेडी है वो वाइफ हस्बैंड के पास, अगर वाइफ का अफेयर है तो डाइवोर्स है, अगर हस्बैंड का अफेयर है तो वाइफ के पास ओनली रेमेडी है डाइवोर्स ले लो, ठीक है। जो भी अपना मेंटेनेंस ले दे के निपटा लो, बस। किसी को कोई पनिशमेंट नहीं होती, कुछ नहीं होता, ठीक है। अब आप कहोगे ये कैसा लॉ है यार, ये है वो है, तो यार देखो वो पार्लियामेंट है, सुप्रीम कोर्ट है, वहाँ जाके धरना वरना दो, ठीक है। हम आपको मेडिएटर का काम करते हैं, जो वहाँ से आता है हम आपको सिखा देते हैं, बता देते हैं बस, और इतना कुछ नहीं है, ठीक है। हम अपने घर से कानून नहीं बना रहे। अब कुछ लोग कहेंगे यार मॉरल ये ऐसा है वैसा है ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। तो यार देखो वो अलग बात है। हम्म, अब हम, और ऐसा नहीं है, मैं आपको एक बात बता दूँ, अब, अब कुछ लोग सोचते हैं कि यार 497 हटा दिया, ठीक है, ये बहुत मतलब गोल्डन बात है ये। अब बोलते हैं ना कि हटा दिया तो अब कोई भी अफेयर करो, तो यार देखो ये अब तक है, ठीक है। सपोज सरकार बदलती है, बदलती है, हम्म, कोई नई गवर्नमेंट आती है अच्छी सी या फिर जो भी है, तो वो इसको दोबारा क्रिमिनलाइज कर सकती है, ठीक है। एक लॉ पास कर रहा है उन्होंने, कोई वो थोड़ी है कि भाई एक बार हटा दी तो अब आगे से नहीं हो। क्या पता वो अलग से हस्बैंड वाइफ एक्ट बना दें कि भाई हस्बैंड की ड्यूटी है, वाइफ की ड्यूटी है। तो इस चीज़ को ज़्यादा वो ना लो कि ये परमानेंट चीज़ नहीं है, ठीक है। लेकिन जब तक है तब तक तो कुछ सीख लो। तो सीधी बात यह है कि आपको जाना है पुलिस स्टेशन, ठीक है, कंप्लेन करने। अगर कंप्लेन में कार्रवाई नहीं होती है, जो भी है वो अलग बात है, आप अपनी ड्यूटी निभा के आनी है, आपको लिखित में जो है अपना पर्चा वर्चा दे के आना है, ठीक है, देहाती सिंपल लैंग्वेज में कहें तो। हम्म, और रही बात उसकी, भाई कोई पनिशमेंट नहीं है, पहले मैं बता दूं, ठीक है। और होती है तो हम बैठे हैं, ठीक है, कोई पनिशमेंट नहीं है। 497 खुद कह रहा है यार, Joseph Singh versus Union of India की जो कंप्लेन है वो कह रही है, सॉरी Landmark judgement है वो कह रहा है। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे हैं कि भाई हमने केस तो देखे हैं यार, बहुत होते हैं। तो देखो वो पता क्या होता है यार, वो ना आपत्तिजनक स्थिति में पकड़े जाते हैं इसलिए होते हैं। सपोज क्या होता है, किसी का अवैध संबंध है, मैंने भी काफ़ी सारी वीडियो देखी है, उसमें क्या होता है कि जैसे किसी की दुकान है, उसके बाहर शटर है, ठीक है, वहीं पे लगे पड़े हैं या फिर मतलब हस्बैंड वाइफ मतलब सॉरी जिसका अफेयर है वो आराम से, ठीक है। तो वो क्या है, देखो आप एक चीज़ देखो, वो पब्लिक प्लेस में है, ठीक है, पब्लिक प्लेस में ये सब करना गलत है। हम्म। अब आप ये देखो, अगर वो पकड़े गए हैं, क्यों पकड़े गए हैं, वो पब्लिक प्लेस में है ना, अगर प्राइवेट प्लेस में होते तो वो पकड़े ही नहीं जाते। सपोज किसी होटल के रूम में है या फिर किसी में, होटल वाले डिटेल देते ही नहीं किसी को, समझ रहे हो, वो पब्लिक प्लेस में तभी तो वो पकड़े गए ना। तो वो केस इसलिए बनता है कि वो पब्लिक प्लेस में पकड़े गए हैं, यानी कि समाज में अश्लीलता फैला रहे हैं, इसलिए पकड़े जाते हैं। और कोई धमकी वमकी दे देता है। एक केस बताता हूँ, सपोज केस क्या है कि बताता हूँ आपको इवेंट, एक वीडियो में देखा था मैंने, क्या हुआ था भाई, एक वाइफ थी, ठीक है, वाइफ ने अपने हस्बैंड को देख लिया किसी लड़की के साथ। हम्म, अब लड़की क्या करेगी, उस लड़की जो वाइफ क्या करेगी, उस लड़की के साथ हाथ पाई करेगी, मार पिटाई करेगी और मतलब गाली गलौज करेगी, ठीक है। अभी केस बनेगा मार पिटाई गाली गलौज इसका, ये नहीं बनेगा कि इसका अफेयर है, समझ रहे हो। तो ये है सीन। तो आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है जब तक भाई लॉ अलाउड करता है। जिस दिन लॉ अलाउड नहीं करेगा फिर अलग बात है, ठीक है। So I hope it is clear.